नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur में परवेज़ पटेल उर्फ पप्पू, ये एक ऐसा नाम है जो इन दिनों काफ़ी चर्चित है, क्योंकि इनके ऊपर हाल फिलहाल में एटीएस की रेड भी हुई थी। दोस्तों, परवेज़ पटेल डबल पैसे डबल करने के मामले में या फिर डुप्लीकेट नोट मामले में इनका नाम हमेशा कई दिनों से सुर्खियों में आते रहा है। nagpur पुलिस की कुछ माह पहले ही एक बड़ी कार्रवाई हुई थी, उसके बावजूद सूत्र बताते हैं कि परवेज़ पटेल ने अपना गोरख धंधा बंद नहीं किया। दोस्तों, आपको बता दूं कि इससे पहले राजीव कुरैशी का ऐसा ही एक मामला सामने आया था, लेकिन अब परवेज़ पटेल का मामला सामने है। दोस्तों, अगर ठीक तरीके से अगर चीज़ों को आकलन किया जाए और इस जांच जब तक ये पूरी हो जाएगी तो शायद यह आपको देखने को मिल सकता है कि परवेज़ पटेल राजीव कुरैशी से भी बड़ा महाठग साबित हो सकता है। सिर्फ महाठग ही नहीं बल्कि शातिर महाठग, जो लोगों से बातचीत करते समय एक अच्छी एक्टिंग करता है, लोगों को विश्वास दिलाता है, तरह-तरह के इसके कुछ पेटेंट डायलॉग हैं जो फिक्स हैं और जिसके तहत लोग सोच में पड़ जाते हैं और अपना लाखों गंवा बैठते हैं। और ना जाने कितने लोग nagpur और आसपास के राज्य में ऐसे कितने लोग हैं जो परवेज़ पटेल के चक्कर में फंस चुके हैं। ऐसे शातिर महाठग का काम डायरेक्ट नहीं होता है, ये इनके एजेंट होते हैं, इनके करीबी जो होते हैं इनके एजेंट होते हैं। सूत्र बताते हैं कि परवेज़ पटेल ये अपने एजेंट से कहता था कि कस्टमर को, यानी कि जिसे बेवकूफ़ बनाना है उसे मुझ तक ले, लेकर आ जाओ, बाकी क्या करना है वो मैं देख लूँगा। और परवेज़ पटेल ने जिन लोगों को बेवकूफ़ बनाया या फिर परवेज़ पटेल के गैंग ने मिलके, उनमें से ज़्यादातर लोगों को कहा गया कि या तो गाड़ियों के विवाद में फंसाया गया कि गाड़ियों जैसे ऑटो डीलिंग का काम था सेकेंड हैंड गाड़ियों का परवेज़ पटेल का, उसके आड़ में ये चीज़ें की जाती है। और दूसरा, प्रॉपर्टी का हवाला दे करके लोगों से पैसे ले लिए जाते हैं और बाद में उसे डुप्लीकेट नोट देकर डबल करने की झांसे दिए जाते हैं। और ये भी बताया जाता है कि कुछ दिनों में, कुछ महीनों में एक तय किया जाता है, इतने दिनों के बाद, इतने महीने के बाद आपके पैसे डबल हो जाएंगे। और हाँ, इसमें एक चीज़ सबसे अहम चीज़ ये है कि कम से कम 50 लाख रुपए ओरिजिनल परवेज़ पटेल मांग करता था और जिसके एवज़ में एक महीने बाद डुप्लीकेट 1 करोड़ रुपए देने का दावा करता था। हमारे अहम सूत्र ये बताते हैं कि परवेज़ पटेल जिन गाड़ियों में घूमता था, कम से कम ऐसे दो या दो से अधिक कार है जिसके सीट के नीचे उसने अलग से ऐसा कुछ बनाया था जिसमें पैसे को आसानी से रखा जा सके और बैठने वाले तक को ये समझ में नहीं आएगा कि कार में पैसे रखे हुए हैं। यानी कि अगर पुलिस चेक भी करती है तो पुलिस समझ ना पाए, इतने शातिर तरीके से अपने सीटों के नीचे नोट रखने का व्यवस्था परवेज़ पटेल ने अपने गाड़ियों में बनाया है। दोस्तों, जैसे ही मामला सामने आ रहा है वैसे ही परवेज़ पटेल के धोखाधड़ी के, इनके शातिर धोखाधड़ी के शिकार हुए कई लोग खुलकर सामने आ रहे हैं। इससे पहले भी एक मामला दर्ज हो चुका है और हाल फिलहाल में ही एक 50 लाख के ठगी का मामला nagpur पुलिस द्वारा दर्ज किया गया है। और बीसीएन सबसे अपील करता है कि अगर आपके साथ भी ठगी हुआ है तो आप भी पुलिस में जाए और इसकी शिकायत करें। देश के चौथा स्तंभ यानी कि मीडिया का काम बीसीएन ठीक तरीके से करने की पूरी कोशिश हमेशा आप तक करता रहा है और सच आप तक हम लेकर आते रहे हैं और इस मामले में भी हर एक सच्चाई हम आप तक लेकर आते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। अहम खुलासे अगले एपिसोड में हम फिर से लेकर आएंगे। जय हिंद।